मेरा नाम जैश कुमार है मेरे दादा जी वारा नसी शहर के जाने माने घी के व्यापारी थे मेरे पिता जी राजेश कुमार को हमारे खानदानी व्यापार में कोई खास दिल्चस्पी नहीं थी इसलिए उन्होंने वकालत की पड़ाई की और वकील बन गए हम सभी लोग एक ही घर में रहते हैं मेरे दोनों चाचा पिता जी के साथ ही उनके आफिस में काम करते हैं लेकिन एक दिन जब मैंने अपनी सबसे छोटी चाची का असली रूप देखा तब मेरी सिंदगी नर्क से भी बत्तर हो गई मेरी चोटी चाची सबसे ज़्यादा जगडालू और जहरीली स्वभाव की थी उन्हें घर का काम करने में और बड़ों की इज़त करने में कोई दिलजस्पी नहीं थी हर रोस वै मेरे दादा दादी को अपमानित किया करती थी और उनकी कदिविधियां भी काफी संदिक थी एक बार जब रात की तीन बजे मेरी नीन खुली तो मैंने खिड़की से बाहर जांक कर देखा कि मेरी चोटी चाची अपने बाल खोल कर बरामदे में खड़ी आसमान की तरफ देख कर कुछ बड़बडा रही है मैं फॉरन नीचे गया और देखा कि उनके मूपर खून लगा हुआ है और उनके हाथ में मरी हुई बिल्ली का एक सिर है और दूसरे हाथ में बिल्ली का शरीर था अपनी चाची का ये वैशक नाक रूप देखकर मेरा पूरा शरीर सुन पड़ गया डर के मारे मेरी चीख निकल गई मेरी किसमत खराब थी कि मेरी चाची ने मुझे वहाँ देख लिया वे तुरंट उसी हाल में मेरे पीछे भागने लगी लेकिन मैं किसी तरह वहाँ से भाग निकला और अपने कमरे के खिड़की दर्वाजे बंद कर लिये पूरी रात मैं इसी डर से सो नहीं पाया कि कहीं वो मुझे कोई नुकसान ना पहुँचा दे सुबा के समय जब मैंने दर्वाजा खोला तो मेरी सांसे थम गई मेरी चोटी चाची दर्वाजे के सामने खड़ी मुझे कुस्से से घूर रही थी उन्होंने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने रात वाली बात किसी को भी बताई तो वे मेरा भी यही हशर करेंगी उनकी ये धमकी सुनकर मेरी रातों की नीन हराम हो गई मुझे हर पल यही डर लगा रहता था कि कहीं मेरी चाची घर में किसी की जान न ले ले लगभग एक हफ़ते बाद फिर से मेरी नीन रात को तीन बजे खुली बरामदे में दुबारा से कुछ आवाजें सुनाई देने लगी मैंने देखा कि मेरी चाची वहां खड़ी है और उनके साथ एक अगोरी तांतरिक भी है जिसके पूरे शरीर पर राक मली हुई है इस पार मुझसे रहा नहीं गया मैंने फॉरन शोर मचाया और पूरे घर को वहीं इकठा कर लिया मेरे दादा दादी, ममी बापा, मंजले चाचा, छोटे चाचा और मंजली चाची फॉरन उठ गई और वह सभी नीचे बरामदे में आ गए छोटी चाची और उस अगोरी को हम सबने खेर कर उप धोया और अगले ही दिन छोटे चाचा ने चाची को तलाग दे दी हम सब कोट में गए और वहाँ मेरी छोटी चाची मुझे बड़े ही गुसे से देख रही थी कि तभी मेरे पिताची और मेरे दोनों चाचा मेरे आगे खड़े हो गए और उन्होंने चाची को धक्का दे कर पीछे कर दिया चाची की धंकी सुनकर मैं पुरी तरह हिल गया हम सब अदालत से वापस आ गए समय के साथ साथ मैं चाची और उनकी दी हुई धंकी को भूलने लगा लेकिन एक दिन उनकी धंकी सचाई में बतल गई जब अचानक देर रात को मैंने देखा कि मेरी एक्स चाची और वो अगोरी मेरे पलंग के पास खड़े हैं इस से पहले कि मैच चलाता उसने मेरा मूँ दबोच लिया और उस अगोरी ने मेरे पैर पकड़ लिये फिर चाची ने कैंची से मेरे कुछ पाल काटे और मेरी उंगली में सुई गुसा कर मेरे खून के कुछ कत्रे ले लिये और अलमारी से मेरे कुछ कपड़े निकाल कर अपनी थैली में भर लिये और वे दोनों मुझे बलंग से नीचे गिरा कर भाग निकले मैंने खूब शोर मचाया सब इकठे हुए लेकिन तब तक वे दोनों भाग जुके थे हमने तुरंग पुलिस कंप्लेन की लेकिन उनका कुछ पता नहीं चला मुझे अभी समझ नहीं आता कि मेरी एक्स चाची मेरे बाल, खूण और कपड़ों के साथ क्या करने वाली है कुछ लोग कहते हैं कि मैली विद्या करने वाले लोग अपने शिकार की चीजों के जरिए उसे वश में कर लेते हैं और उसे डरा सकते हैं उसका खून चूज सकते हैं उसे बिमार कर सकते हैं और यहां तक के उसकी जान तक ले सकते हैं भगवान ही जाने कि मेरे साथ क्या होगा यो तो इस घटना को काफी साल गुजर चुके हैं लेकिन आज भी मैं डर के साए में जी रहा हूँ दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी अगर आप ऐसी ही और कहानियां सुनना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर या फिर दिस्क्रिप्शिन में दिये गए इमेल पर भेश सकते हैं